Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो के अंदर बहुत ही ज़्यादा हम कुछ ऐसी बातें करने वाले हैं जो खासकर उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी जो RCs में स्ट्रगल कर रहे हैं। तो अगर आप कोई ऐसे स्टूडेंट हो जिसके लिए आरसी हमेशा एक पेन पॉइंट है, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कुछ कॉमन मिस्टेक्स है जो सारे के सारे बच्चे कर रहे हैं जिनकी वजह से उनको अपनी RCs के अंदर एक्यूरेसी देखने के लिए नहीं मिल रही है। तो इनको क्या क्या आपको अवॉइड करना है, तो चलिए इन सारी बातों को हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पे आपको कैट MBA के mocks and videos free of cost provide होते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी। एंड फ्रेंड्स अगर आप कैट क्रैश कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पे लाइव है, यहाँ पे आपको वीडियो कोर्स मिलता है, चाहे आप विंडोज, लैपटॉप, एंड्रॉइड या आईफोन में इसको चला सकते हो किसी एक डिवाइस में। डेढ़ सौ घंटे का वीडियो कोर्स मिलता है। इसके अलावा आपको सेक्शनल टेस्ट और टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं, डाउट फॉरम की फैसिलिटी मिलती है और थर्टी फुल लेंथ मॉक्स भी मिलते हैं जिसका आपको डिटेल्ड एनालिसिस और सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड करे जाते हैं। इसकी तो वैसे fees friends double nine double nine है, लेकिन अभी डिस्काउंटेड फी है, आप इसको फाइव ट्रिपल नाइन में अवेल कर सकते हो। अगर आप इसको अवेल करना चाहते हो तो इसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर सबसे पहले हम बात करें कि जो सबसे बड़ा चैलेंज है बच्चों के लिए, जो जिसकी वजह से बिल्कुल भी आरसी वो ढंग से नहीं कर पाते, वो है सबसे पहले दे हेट RCs. सबसे पहले तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि जिस भी चीज को आप हेट करते हो या जो भी चीज आपको पसंद नहीं होती वो तो वैसे ही आपके दिमाग में पेनिट्रेट नहीं होती। सो, सबसे पहले तो आपको एक अपना ई क्यू या एक इमोशनल एटीट्यूड डेवलप करना है टुवर्ड्स कि हाँ यार, चाहे अगर थोड़ा सा इंटरेस्ट लेके तो देखिए, क्या पता कुछ नई चीज सीखने के लिए मिले, एक ऐसा एटीट्यूड डेवलप करना पड़ेगा, बिकॉज जहां पे भी हम इमोशंस एंगेज कर लेते हैं वो चीज हमें ज्यादा इजीली समझ आने लग जाती है। तो जहां पे भी हम इसको बिल्कुल for the sake of it करेंगे तो प्रॉबेबली वो चीज का रिजल्ट वैसा भी नहीं आता। तो थोड़ा सा तो यार आपको अपना इमोशनल एटीट्यूड डेवलप करना पड़ेगा, डिसलाइकिंग को साइड रखनी पड़ेगी, आपको समझना पड़ेगा कि एक इंटीग्रल पार्ट है आपके सिलेबस का। चाहे आप हंस के करो या रोके करो, करना तो है ही, तो रोके करने का कोई फायदा नहीं है, तो थोड़ा हंस के करोगे तो क्या पता शायद अच्छे से हो जाए। So you can not, can not just can not dislike RCs, you have to develop some kind of emotional attitude towards this topic. Next है जो बहुत सारे बच्चों को लगता है कि सर एप्टीट्यूड में पास्ट ईयर क्वेश्चंस रिपीट तो नहीं होते, जब होते ही नहीं है तो हम पढ़े क्यों? अरे यार नहीं होते तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि आप उनको पढ़ना छोड़ दोगे। रीजन बीइंग, मान लीजिए आप जब पास्ट ईयर पेपर्स देखते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे मान लेते हैं कैट और जैट, जैसे पहले तो आईएफटी भी था, अब तो आईएफटी नहीं होता, बट एटलीस्ट जब आप पास्ट ईयर पेपर्स देखते हो आपको पता लग जाता है कि एक्चुअली एग्जाम का लेवल क्या है।
किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, किस डाइवर्सिटी के क्वेश्चंस आते हैं, और क्या जो आपका फियर है एग्जाम का वो जेन्युइन है या आपका सेल्फ क्रिएटेड है। आपको पता लग जाएगा कि क्या ऐसे क्वेश्चंस आप एक्चुअली में कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। तो ये करने की बहुत ज्यादा जरूरत होती है बिकॉज आपको एक्चुअली एग्जाम का लेवल पता लगता है। ऐसा नहीं है कि सेम क्वेश्चन उठ के आ जाएगा, लेकिन आपको ये तो क्लियर हो जाएगा कि एक्चुअली लेवल कितना है और आपको कितना आता है। तो इसीलिए पास्ट ईयर पेपर्स बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं कि चलो यार हमें ये तो बताओ कि पास्ट में ऐसा आया था, हम इतना तो कर सकते हैं। ये आपके कॉन्फिडेंस बिल्डिंग में भी आपको काफी ज्यादा हेल्प करता है। नेक्स्ट है not reading enough diverse material. अब प्रॉब्लम पता है क्या है, बच्चे एक डोमेन से आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपने बीटेक किया है, या मान लीजिए आपने बीकॉम किया है, या बीएमएस किया है, या कुछ और किया है, या मान लीजिए आपने बीएससी किया है। अब ऐसा तो होगा नहीं कि एग्जाम में चार RCs आ रहे हैं और चारों के चारों आपके सब्जेक्ट डोमेन से आ जाए, आपके फेवरेट सब्जेक्ट से आ जाए, ऐसा कभी भी नहीं होगा। अगर आपकी किस्मत बहुत ज्यादा अच्छी हुई तो शायद कोई एक आरसी प्रोबेबली आपके इंटरेस्ट डोमेन से आ जाए। हमेशा तीन से चार आरसी जो भी होंगे वो आपके आउट ऑफ इंटरेस्ट डोमेन के ही होंगे। और अगर आपको हर एक सब्जेक्ट की, और ये जितने भी डोमेन्स होते हैं, हर एक की एक अपनी वोकैबुलरी होती है, हर एक की अपनी एक लैंग्वेज होती है, तो अगर आपको ये पढ़ के समझ नहीं आ रही तो आप पेपर में उसको कैसे कर पाओगे। तो इसीलिए चाहे डाइवर्स मटेरियल भी रीड करना बहुत जरूरी है। इन केस अब आपके पास टाइम नहीं है डाइवर्स मटेरियल रीड करने का, तो डाइवर्स आर्टिकल्स रीड कर लीजिए। डाइवर्स बुक्स नहीं कर सकते तो डाइवर्स आर्टिकल रीड कर लीजिए, चाहे बॉटनी हो, सोशियोलॉजी हो, एंथ्रोपोलॉजी हो, क्वांटम मैकेनिक्स हो, या हिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, या कुछ भी हो, ह्यूमैनिटीज हो, मैनेजमेंट हो, एजुकेशन हो, डाइवर्स टॉपिक्स रोज एटलीस्ट दो डाइवर्स टॉपिक्स पढ़ने की कोशिश कीजिए ताकि आप उसकी लैंग्वेज और वोकैबुलरी से आप कंफर्टेबल हो सके। ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा लॉन्ग टर्म में आपको RCs के अंदर। नेक्स्ट है, बहुत सारे बच्चे होते हैं वो उनको ये लगता है कि सर मुझे ना कोई ट्रिक बता दो, मुझे कोई शॉर्टकट बता दो जिससे कि मैं सारे के सारे क्वेश्चंस कर लूं। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, RC is fundamentally different from your quants. Quants के अंदर प्रोबेबली आप ट्रिक्स या शॉर्टकट से आप क्वेश्चंस कर सकते हो। आरसी के अंदर अगर आपने आरसी पढ़ के ढंग से समझा नहीं है, आप ऑप्शंस को एक दूसरे से डिफरेंशिएट नहीं कर पा रहे हो, तो आप आरसी के क्वेश्चंस को नहीं कर सकते, खासकर हायर लेवल एग्जाम्स के अंदर, फॉर एग्जांपल कैट और जैट के अंदर। तो अगर आप एक ऐसा बच्चा जो शॉर्टकट ढूंढ रहा है, जो ट्रिक्स ढूंढ रहा है, या जो सोच रहा है कि मैं किसी शॉर्टकट तरीके से RCs कर लूंगा, तो यार ये आपको बिल्कुल भी कहीं से हेल्प नहीं होने वाले कि हाँ आप कुछ टेक्निक्स फॉलो कर सकते हो कि आरसी पहले पढ़ना है या क्वेश्चंस पहले पढ़ने हैं, या आपको समरी कैसे बनानी है, सारी चीजें आप कर सकते हो।
बट अगर आप सोचो कि किसी ट्रिक से आप फटाफट कोई ऑप्शन ढूंढ लो, वो पॉसिबल नहीं है। तो इस पैराडाइज के अंदर हमें नहीं रहना, हमें रियलिटी को फेस करना है। नेक्स्ट है नॉट बीइंग पेशेंट। बहुत सारे बच्चे होते हैं वो उनको ऐसा लगता है कि सर मैंने आ, मेरी आरसी में इंप्रूवमेंट ही नहीं आ रही, मेरी इंप्रूवमेंट ही नहीं आ रही, मैं क्या करूं, और और ज्यादा पैनिक होने लग जाते हैं और ज्यादा घबराने लग जाते हैं। एक बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा, RC is not just a topic, RC is more of a skill, that is your reading comprehension and understanding skill. और स्किल डेवलप करने में टाइम लगता है, पेशेंस लगती है, परसिस्टेंस लगती है, प्रैक्टिस लगती है, बहुत सारी चीजें लगती है। तो अगर आप सोचो कि आपने 10-20 RCs कर लिए हैं या कुछ हफ्ते हो गए हैं आपको आपको इंप्रूवमेंट देखने के लिए नहीं मिल रही, तो it's too early to comment on that. और इसी से मिलती जुलती है हमारी लास्ट स्किल की जब तक आप कम से कम नहीं तो 300 RCs प्रैक्टिस ना कर लो एग्जाम से पहले, तब तक आप इस कंक्लूजन पे नहीं पहुंच सकते कि आपको RCs आते हैं नहीं आते, आपके लिए डिफिकल्ट है नहीं। फॉर एग्जाम्पल ऐसा नहीं है कि आपने 10 20 30 RCs कर लिए उससे हो जाएगा। और ये 300 RCs मैंने सिर्फ प्रैक्टिस में बोले, इसके अंदर आपके मॉक्स इंक्लूडेड नहीं है। जब तक आप डाइवर्स सोर्सेज से 200-300 RCs प्रैक्टिस नहीं करते तब तक हम ये श्योर नहीं हो सकते कि यार हमने जेन्युइनली एग्जाम के लिए तैयारी करी है। तो इतना अगर हम हार्डवर्क करेंगे तो डेफिनेटली हमें RCs के अंदर एक बहुत ही अच्छी एक्यूरेसी और बहुत ही अच्छी ग्रिप देखने के लिए मिलेगी। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने डिस्कस किया है कि यार क्या मिस्टेक्स आप अवॉइड कर सकते हो जिससे कि आप आरसी के अंदर अपनी एक्यूरेसी मेंटेन कर सको। इसके रिलेटेड आपकी अगर कोई भी query है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन कर सकते हो। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको Pendrive कोर्स, क्रैश कोर्स या किसी लाइव बैच में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, और अगर आपकी कोई भी query है तो आप हमें WhatsApp या ईमेल भी कर सकते हो। तो thanks a lot friends, all the best, God bless you.